टाटा नेक्सोन गाड़ी है इसकी वायरिंग कर रहे हैं एंड्रोइड लगाया है नीट फॉर स्पीड का यह अपनी सेंसर की वायरे हैं जो इसकी ओरिजिनल है यह अपने से उत यहां लकती है उत्रेंगी जो अपने कपलर में लगेंगी सेंग पॉजीशन उत्र घ्याटारय्ण की महरसें का यह इए सन्ति इदर लेगी सेंग पोजीशन और इसका एक कपलर रेगी है जब तक आप बैक चालू नहीं करोगे यह कपलर लगा के तब तक आपका स्टैंसर वर्किंग नहीं करेगा बाकी सब ओरिजिनल है इसमें एंटीन अपिन जी पी आरेस सब कुछ इसी का ही वर्क करेगा अब चलते हैं एंड्रोइड में कैनमस सेटिंग कैसे करेंगे तो सबसे पहले आपको बता दूँ यह नीट फॉर स्पीट का एंड्रोइड का रस्टेडियो है विद रिशिष्टी प्लेयर और इसी प्लेयर में मैं कैनमस की सेटिंग करने जा रहा हूं तो canvas की setting करने से पहले आपको बता दूँ आपका system जो है internet से connect होना चाहिए यदि next zone की गाड़ी है तो तो सबसे पहले आपको car setting में आना है car setting में आने के वाद आपको यहां पर factory setting देखने को मिलेगा उस पे click करेंगे password आपको 4 time 8 दालनी है है okay करना है उसके पाद यहां पर सबसे टॉप पर canvas setting देखने को मिलेगा इसमें आपको high world data next zone select करना है यहां पर मैं high world select कर लिया हूं उसके बाद data select करना है और next zone select करना है और confirm पर click करना है और जैसे confirm पर click करेंगे आप successfully loaded दिखाएगा इसका मतलब आपका canvas की setting हो चुका है और यहां पर मैं reverse की camera की setting कर लेता हूं क्योंकि यह 360 दिखा रहा है और मुझे normal reverse camera के वर इंस्टॉल करना है तो reverse camera की setting करने के लिए यहां पर reverse camera की setting पर आना है और यहां पर देखे normal camera के लिए hd camera के लिए hd और 360 के लिए 360 उसके बाद आपको okay and restart के option पर click करेंगे आपका प्लेयर reboot करेंगा आपका player कुछ time के बाद start होगा और उसके बाद canvas की information देखने को मिलेगा प्लस आपको camera भी start हो जाएगा तो let's check करते हैं मेरा player जो है start हो चुका है और इसमें यहां पर देख सकते हैं अब मैं door open करके दिखाता हूं तो सबसे पहले आपको यहां पर left door open करता हूं अपना यहां देख सकते हैं left door open करने पर मेरा left door open हो चुका है और नीचे dashboard के जितने भी बटन है तो यहां पर देख सकते हैं button भी properly working में है और अब मैं आपको rear camera on करके दिखाता हूं अब मैं reverse ले रहा हूं यहां देख सकते हैं properly working में है प्लस आपको sensor भी check करा देता हूं यहां पर मैं किसी को पीछे भेज रहा हूं तो देख रहे यहां पर sensor देखने को मिल रहा है तो इस तरह से canvas इंस्टॉल करना next one गाड़ी में थैंक्यू प्लस देखने को